नमाश्क्राद दोस्तों सौगत आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल जैनी एजुकेशन पे दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टजक्यू डीएक्स कफ सिरुप के बारे में ये जो दोस्तों कफ सिरुप है इसके क्या उप्योग है बेनिफेट्स क्या है साइड करते हैं इसके क्या उपियोग है बेनेफिट क्या है तो अगर हम इसके उज्ड businessman की बात करे तो सबसे पहले जो में की किसे के लिए होता है अगर सूकी खासी हो रही है तो उसके लिए यह बहुत ही यूज्फूल है सूकी का सी के treatment में इसका यूज होता है दूसरा दूस्तों सर्दी जुखाम की वज़े से अगर नाक बंद है, कान बंद है, नाक से अगर पानी आ रहा है, बैटी नाक यानि नाक से बार-बार पानी आ रहा है तो उसके treatment में भी इसका use किया जाता है जैसे कि बंद नाक से अगर आप परिशान है सरदी जुखाम और अगर कान बंद है कफ आ रहा है जैसे कि dry कफ आता है तो mainly ये dry कफ के लिए use होती है ये जो कफ सिरप है ये dry कफ के लिए use होती है और दूल से अगर allergy है dust से अगर allergy है तो उस allergy के treatment में भी इसका उप्योग किया जाता है खास तोर पर इसका सूखी खासी के लिए उप्योग किया जाता है और बंद नाक और दूसरी जो खुजली वगेरा है खुजली को भी ये ठीक करती है अगर तो allergy को भी ये ठीक करती है और दोस्तो अब बात करते हैं इसके क्या-क्या ingredients इसके अंदर present होते है active ingredients कौन-कौन से है इसके अंदर क्या-क्या content है इसका तो देखें दोस्तो इसके अंदर phenylephrine, chlorophaniramine और dextromethorphan present होते हैं इसमें दोस्तो phenylephrine और chlorophaniramine ये दोनों दोस्तो anti-histaminic drug है histamine के release को ये block करती है और दूसरा दोस्तो इसके अगर हम side effect की बात करें कौन-कौन से side effect है इसके दोस्तो ये जो test qdx cuff सिरफ है जो की dry cuff के लिए यूज होती है सुकी खासी के लिए भी यूज होती है स्कीन के color में कुछ changes हो सकते है कब्स होना मुँ सूखना चकर आना और पेट दर्द ये कुछ इसके side effect है और दोस्तो जैसे की गला सूखना और भूख कम लगना नाक बंद ये इसके side effect है दोस्तो अगर हम इसके schedule की बात करें test qdx कौन से schedule के अंदर आती है तो दोस्तो ये schedule G के अंदर आती है और दोस्तो बिना डॉक्टर की सला के इसका उपयोग नहीं करना चाहिए एक बार डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करना चाहिए वरना बिना डॉक्टर की सला के अगर कोई भी drug आप यूज करते हैं medicine का उपयोग नहीं कर सकते हैं तो दोस्तो अगर कोई ऐसे पेशेंट है जिनको एंजाइना है हर्ट से रिलेटेड अगर कोई डिजीज है हाइपर थाइरोइड कोरोनरी आर्टरी डिजीज सुगर काला मोतिया बिन थाइरोइड या फिर जो लिवर डिजीज से रिलेटेड अगर कोई डिजीज या डिसारडर है COPD, डिप्रेशन, परकिंसन्स डिजीज अगर इन में से कोई भी डिजीज या डिसारडर उनको है तो उन पेशेंट को व्यक्ति को इस टस्क्यू डिएक्स का उपयोग नहीं करना चाहिए उनको यूज करते टाइम सावधान या बरतने चाहिए और एक बार डॉक्तर से जरूर कंसल्ट करना चाहिए इसके बारे में करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पूल होगी चैनल को जूरूर सब्सक्राइब कीजे क्योंकि इस चैनल पे आपको हमेशा ही ऐसी वीडियो मिलती रहेगी थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग इस वीडियो